अज्ञात संदेश, एक प्रताड़ित लड़की का भूतिया अनुभव। नैना एक साधारण लड़की थी जो अपनी दुनिया में खोई रहती थी। उसके माता पिता का देहांत बचपन में ही हो गया था और वह अपनी चाची के साथ रहती थी। नैना बहुत ही संवेदनशील और अंतर्मुखी स्वभाव की थी, इसलिए उसके बहुत कम दोस्त थे। उसकी जिंदगी में एक अजीब मोड़ तब आया जब उसे अज्ञात स्रोत से रहस्यमयी संदेश मिलने लगे। यह सब तब शुरू हुआ जब नैना को अपने कमरे में एक पुराना संगीत बॉक्स मिला। बॉक्स को खोलते ही उसे अजीब सी फुसफुसाहट सुनाई देने लगी। उसने ध्यान नहीं दिया और सोचा कि यह उसकी कल्पना मात्र है। लेकिन अगले दिन उसे अपने कमरे में एक छोटा कागज का टुकड़ा मिला, जिस पर लिखा था, मुझे मदद चाहिए। नैना ने इसे एक शरारत मानकर नजरअंदाज कर दिया। लेकिन जैसे जैसे दिन बीतते गए, उसे और भी संदेश मिलने लगे। हर संदेश में कुछ न कुछ अजीब और डरावना लिखा होता था। एक दिन उसे एक संदेश मिला, मैं यहाँ हूँ, इस घर में फंसी हुई हूँ। नैना बहुत डर गई और उसने यह बात अपनी चाची को बताई। चाची ने उसे शांत किया और कहा, यह सब तुम्हारी कल्पना है, तुम्हें बस अपने दिमाग को शांत रखना है। लेकिन नैना को यकीन था कि कुछ न कुछ गलत हो रहा है। उसने संदेशों का अनुसरण करने का फैसला किया। एक दिन उसे संदेश मिला, बगीचे के पुराने कुएं के पास आओ। नैना ने हिम्मत जुटाई और रात के अंधेरे में बगीचे की ओर बढ़ी। उसने देखा कि कुएं के पास एक छाया सी खड़ी थी। नैना ने हिम्मत जुटाकर पूछा, तुम्हारे साथ क्या हुआ था? राधिका ने अपनी कहानी सुनाई। उसने बताया कि वह इस घर में नौकरानी थी और घर के मालिक ने उसके साथ बहुत बुरा व्यवहार किया। एक दिन जब उसने विरोध किया तो उसे मार दिया गया और उसकी लाश को कुएं में फेंक दिया गया। उसकी आत्मा तब से इस घर में भटक रही थी और उसे न्याय चाहिए था। नैना ने उसकी बात सुनी और उसकी मदद करने का वादा किया। उसने पुलिस को इस घटना की जानकारी दी और उनके साथ मिलकर पुराने कुएं की खुदाई करवाई। कुएं से राधिका की लाश बरामद हुई और पुलिस ने उसके हत्यारे को गिरफ्तार कर लिया। राधिका की आत्मा को न्याय मिला और उसने नैना का धन्यवाद किया। उसने कहा, अब मैं शांति से जा सकती हूँ। तुम्हारे साहस और मदद के लिए धन्यवाद। इस घटना के बाद नैना की जिंदगी में बहुत बदलाव आया। उसने अपने डर पर काबू पाया और समझा कि कभी-कभी हमारी संवेदनशीलता हमें सच्चाई का एहसास कराती है।
उसने आत्माओं के अस्तित्व पर विश्वास किया और उनकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहने का फैसला किया। नैना ने राधिका की कहानी को एक किताब में लिखने का फैसला किया ताकि लोग जान सकें कि न्याय की जरूरत सिर्फ जीवित लोगों को नहीं, बल्कि आत्माओं को भी होती है। उसने सीखा कि साहस और संवेदनशीलता के साथ हम किसी भी रहस्य का सामना कर सकते हैं और सच्चाई को उजागर कर सकते हैं।